Hello guys, so welcome to brand new batch of class 10th mathematics. NCERT based syllabus होगा इसका, इंग्लिश मीडियम NCERT, तो CBSE वाले स्टूडेंट के लिए, RBSE के अंदर भी NCERT लग गया है, या कोई भी और बोर्ड जिसमें NCERT बुक लग रहा है उसके लिए आपको बेनिफिट मिल जाएगा इसके अंदर, ठीक है। इससे प्रीवियस वीडियो जो अभी आया है, इससे जस्ट पहले सिक्स पी एम आप लोगों ने देखा होगा, तो उसके अंदर मैंने ओवरव्यू दिया था कि हम क्या करने वाले, त्रिशूल व्यू हमारा होने वाला है, मैंने आपको समझा दिया है, वो चीज़ नहीं देखा है पुराना वीडियो देख लो एक बार उस चीज़ को। और उसके अलावा क्या करने वाले हैं, इस चैप्टर का भी फ्लो चार्ट मैंने बता दिया, इस चैप्टर में क्या क्या होने वाला है। बट क्लास स्टार्ट होने से पहले एक दो बातें क्लियर कर देते ताकि बार बार बोलने की नीड ना हो। देखो पहली बात तो ये कि कोई भी टॉपिक अगर मैं आपको समझा रहा हूँ तो टॉपिक समझाते हुए अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन फुदक के आ रहा है कि यार ये क्या, तो उसको थोड़ा सा प्यार से बैठा देना थोड़े टाइम के लिए, बोले कि टेंशन मतलब तेरा आंसर आने वाला है। क्योंकि जब मैं बोलूँगा कि टॉपिक कवर, तब तक आपके सारे क्वेश्चन के आंसर मिल चुके होंगे, जितने भी आपके क्वेश्चन के कीड़े हैं सब शांत हो जाएंगे, टेंशन नहीं लेना है उस चीज़ का। दूसरी बात, नोट्स प्रॉपरली बनाना है। अगर बेस्ट रिजल्ट चाहिए आपको इस चीज़ के इसके रिगार्डिंग आपको बेस्ट रिजल्ट चाहिए 10th Maths में, तो नोट्स को प्रॉपरली बनाना, साथ साथ भी लिखते रहना, थोड़ा थोड़ा टाइम भी दे दूंगा लिखने के लिए, तो उस बात की टेंशन नहीं लेनी है। और जो काम दिया जाएगा नेक्स्ट क्लास अटेंड करने से पहले प्रीवियस क्लास का रिवीजन हो जाना चाहिए। एक्स्ट्रा बुक रेफर मत करना भी स्टार्टिंग के डेज में, कोई टेंशन नहीं है, NCERT कराऊंगा फिर मैं खुद आके एक्स्ट्रा क्वेश्चन लेके आऊँगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, ठीक है। तो चैप्टर नंबर वन आपका RealNumber, तो RealNumber वाले चैप्टर को हम वहीं से स्टार्ट करेंगे जहाँ पे आपने नाइन्थ में इसको छोड़ा था, ठीक है। और वहाँ से स्टार्ट होता होता आज की क्लास में कंक्लूजन होते आपको पता लगेगा कि आप अपने आप चैप्टर के कुछ क्वेश्चन उठा के देखोगे NCERT के तो आपसे हो जाएंगे, ठीक है। तो देखो RealNumber, तो RealNumber क्या होता है, जितने भी टाइप के नंबर आप लोगों ने अब तक देखे हैं सब RealNumber की कैटेगरी में आते हैं। तो एक एक करके देखते हैं वो कौन कौन से नंबर आप लोगों ने देखे हैं, ठीक है। तो सबसे पहला नंबर देखो, वही वाली बातें हैं कि नाइन्थ क्लास में आप देख चुके हैं इन चीज़ों को, एट्थ में भी आ जाता है, लेकिन फिर भी स्टार्ट हमेशा बेसिक से होता है क्योंकि ये चीज़ें अब भी काम आएंगी। तो natural number denoted by capital N, first letter use हो रहा है। नेचुरल नंबर वो नंबर होते हैं काउंटिंग वाले नंबर, जो अगर आपको कोई भी चीज़ काउंट करने को दिया नेचुरली आपके मन में स्टार्टिंग कहाँ से होती है, वन से। तो natural number start from one, two, three, four, चलते चलते इनफाइनाइट तक नंबर जाएंगे। These are natural numbers. Second type का जो नंबर आप लोगों ने अब तक बचपन से पढ़ा है that is whole numbers. First letter capital W ही इसको डिनोट करेगा। और होल नंबर, एक होल क्या होता है, दीवार में होल हो गया, होल का शेप क्या होता है, जीरो, ठीक है, ऐसा दिखता है होल, ठीक है। तो जीरो इंक्लूड हो जाएगा और नेचुरली जो आपके नंबर थे वो तो इसमें काउंट होंगे ही होंगे। तो zero, one, two, three up to infinite number whole numbers की कैटेगरी में आ जाता है। साथ साथ लिख सकते हो, चीज़ें करी हुई है आपकी, ठीक है। थर्ड टाइप के नंबर आप लोगों ने देखा, इंटीजर्स जो नंबर होते हैं, कैपिटल जेड से डिनोट किया जाता है। याद करने का तरीका सिंपल सा है, हालांकि देखा जाए तो लैटिन वर्ड और जो कई ग्रीक वर्ड से लिए गए उनके अकॉर्डिंग अपना सिंबल बनता है, ठीक है। लेकिन इंटीजर्स जेड, इंटीजर जेड आ रहा है, ठीक है, तो इसको कैपिटल जेड से डिनोट करेंगे। कुछ नाम है इसका, अब वो अपना नीड नहीं है, क्यों रूट वर्ड क्या है उसकी कोई नीड नहीं है आपको। और इंटीजर्स में क्या होता है, देखो अभी आप समझना आपने क्या क्या किया है। नंबर लाइन बचपन में सबसे पहले नंबर लाइन सिखाई जाती है आपको। इस नंबर लाइन पर सबसे पहले स्टार्टिंग जो होती है वो होती है आपको सिखाना one two three four five six, ऐसे करते करते इनफाइनाइट। राइट साइड में आप जानते हैं पॉजिटिव नंबर होते हैं, ठीक है। फिर जब होल नंबर, तो ये सारे नंबर क्या हो गए आपके, यहाँ से वन ऑनवर्ड जितने भी नंबर आपको दिख रहे हैं दीज आर नेचुरल नंबर्स। फिर नंबर लाइन पे एक नया नंबर इंट्रोड्यूस हो जाता है, that is whole number. Zero जैसे इंट्रोड्यूस होता है तो ये सारे क्या बन जाते हैं आपके, होल नंबर्स बन जाते हैं। अब लेफ्ट साइड नेगेटिव, तो minus one, minus two, minus three, minus four up to minus infinite. जब सारे नंबर ले लिए जाते हैं पॉजिटिव नेगेटिव जीरो, तो पूरा क्या बन जाता है आपका, इंटीजर्स हो जाता है। तो आप बोल सकते हो कि माइनस इन्फिनिटी से स्टार्ट होता होता माइनस टू तक आया होगा, माइनस वन तक आया होगा, जीरो आया होगा, वन आया होगा, टू आया होगा, अप टू इन्फिनिटी सारे नंबर क्या हो गए आपके, इंटीजर्स नंबर आ जाते हैं, ठीक है। ये आप लोगों ने किया हुआ है अच्छे से। फिर जो आपने नया नंबर पढ़ा था उसके बाद में दैट वाज RationalNumber. हम वो क्वेश्चन भी देखेंगे जो नाइन्थ क्लास में ऑलरेडी कर चुके हैं उनके रिगार्डिंग, फटाफट फटाफट हो जाएंगे, लेकिन ब्रीफ होना जरूरी है। Rational number, number that can be written in P upon Q form, ठीक है, A upon B form, P upon Q form, X upon Y form, यानी न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर वाली जो भी फॉर्म होती है दैट इज RationalNumber, ठीक है। जैसे एग्जांपल की बात करो, इसको डिनोट करते हैं कैपिटल क्यू से, क्योंकि एक चीज़ आपको अभी पता लगेगी और ऑलरेडी बता दिया गया होगा जिस जिसने नाइन्थ जहाँ से भी पढ़ी है, कि देखो एक चीज़ होती है, आपने मूवीज़ देखी है, I think South Indian movie Rajinikanth की शिवाजी मूवी सबने देखी होगी, ठीक है। उस मूवी में एक चीज़ होता है, डायलॉग होता है कि जितने भी बड़े बड़े लोग हैं इन सब की जो पोल पट्टी होती है वो उनके नौकर, ड्राइवर, घर में काम करने वाले जो भी होते हैं इनको पता होता है, यानी जो नीचे काम करने वाला होता है ना उसको ऊपर सारी पोल पता होती है उसकी, ठीक है। यानी कि जितना भी RationalNumber के रिगार्डिंग प्रॉपर्टी आएगी, इरेशनल नंबर के सॉरी RationalNumber के रिगार्डिंग जितनी भी प्रॉपर्टी आएगी, इरेशनल बात नहीं कर रहे हैं, वो सारी प्रॉपर्टी उस नंबर की सारी पोल कौन खोलेगा, डिनोमिनेटर, ठीक है। तो डिनोमिनेटर को वेटेज दिया हुआ है यहाँ पे, किससे डिनोट किया जाता है RationalNumber को, क्यू से डिनोट किया जाता है। और अभी देखेंगे थोड़े टाइम बाद में, अभी इसी क्लास में, कि क्यू है वो सारी पोल खोल के रख देता है, क्योंकि आपको पता है टर्मिनेटिंग टाइप के RationalNumber होते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग टाइप के RationalNumber होते हैं। किस पे डिपेंड करता है, ओनली क्यू पे डिपेंड करता है, ठीक है। देखते हैं कैसे होता है। तो एग्जाम्पल इसकी बात करें, two upon three minus one upon five minus का फाइव अपॉन सेवन, ठीक है। अब RationalNumber में जीरो भी RationalNumber होता है, क्यों? आप जीरो को जीरो अपॉन वन लिख सकते हो, वन भी एक RationalNumbers है, क्यों? क्योंकि वन को वन अपॉन लिख सकते हो। इसका मतलब तो ये निकल के आ गया जितने भी आपको नंबर नजर आ रहे हैं, अब वो क्वेश्चन है जो नाइन्थ क्लास के अंदर आप चैप्टर वन में होते हैं, क्या ऑल नेचुरल नंबर्स, अब मैं एक एक करके क्वेश्चन को रिकॉल करवाता हूँ, ठीक है। ऑल नेचुरल नंबर्स, ये सारे नेचुरल नंबर होल नंबर हैं, बिल्कुल है भाई, जितने भी नेचुरल नंबर आपको होल में नजर आ रहे हैं तो all natural numbers are whole number, but vice versa is नहीं होगा। क्यों? All whole numbers are not natural number. क्यों? जीरो ने पंगा कर दिया, ये तो नहीं है, ठीक है, ये आप कर चुके हैं already question. All natural numbers are integers, बिल्कुल है, सारे नेचुरल नंबर इंटीजर में नजर आ रहे हैं, तो all natural numbers are integers, लेकिन उल्टा गलत हो जाएगा, all integers are natural number, नहीं, नेगेटिव और जीरो कहाँ है इसके अंदर, नहीं होगा। All whole numbers are integers, बिल्कुल सारे होल नंबर आपको इंटीजर में नजर आ रहे हैं। All integers are whole number, नहीं, नेगेटिव नहीं है। अब नया क्वेश्चन इसके अंदर, all natural numbers are, all natural numbers are rational number, बोले बिल्कुल है, सबके अपॉन में वन लग सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। All rational number are natural number, बोले नहीं, एक एग्जांपल पकड़ लो कोई भी, नहीं है टू अपॉन थ्री नेचुरल, ये भी नहीं है नेचुरल, ये भी नहीं है नेचुरल, ऑल की बात होती है सारा होना चाहिए। सेकंड, ऑल होल नंबर्स, क्या सारे होल नंबर रेशनल हैं? बिल्कुल सारे होल नंबर रेशनल है, सबके अपॉन में वन लग सकता है, तो सारे होल नंबर क्या होंगे? RationalNumbers. ये क्वेश्चन आप कर चुके हो ऑलरेडी नाइन्थ क्लास में, ठीक है, अपन सिर्फ रिव्यू कर रहे हैं उनको दोबारा से। ऐसे ही all rational number are whole number, कहाँ है RationalNumber होल नंबर? नहीं है। All integers are rational number, बिल्कुल सारे इंटीजर RationalNumbers है, क्योंकि सबके अपॉन में क्या लग सकता है? वन लग सकता है, क्योंकि वन से डिवाइड करने में कोई प्रॉब्लम तो होती नहीं है। बट क्या सारे RationalNumbers इंटीजर है? नहीं है, ठीक है। तो ये टाइप के नंबर वो हैं जो आप लोग ऑलरेडी पहले पढ़ चुके थे, फिर इरेशनल भी आप लोगों ने नाइन्थ क्लास में देख लिया था कैसा होता है। अभी हम देखने वाले उस चीज़ को। फिर हम इनका देखेंगे डेसिमल एक्सपेंशन कैसा होता है, terminating, non terminating, repeating and non terminating, non repeating. और उसके बेसिस पे आपको लग रहा होगा किसी को कि सर नाइन्थ क्लास की चीज़ें हैं, लेकिन टेंथ क्लास में बेटा काम आने वाली है, ठीक है मेरे दोस्तों, भाइयों, बहनों, काम आने वाली है, तो टेंशन नहीं लेना है, सब कुछ काम की चीज़ चल रही है, ठीक है। फिर देखा था आपने इरेशनल नंबर, नेक्स्ट टाइप, ये भी RealNumber का पार्ट होता है, ठीक है। इरेशनल नंबर वो नंबर होते हैं, अगर सिंपल सिंपल बात करें तो अंडर रूट के बाहर जो नंबर नहीं निकलता वो इरेशनल नंबर है। जैसे अब मैं इरेशनल और रेशनल दो कैटेगरी बना रहा हूँ, क्योंकि आपका RealNumber दो ही टाइप का होता है, रेशनल इरेशनल। रेशनल की कैटेगरी में वो सारे आ जाते हैं जब तक आपने पढ़े हैं। फिर prime number, composite number, co prime number, ये सारी चीज़ें भी अभी आएंगी। क्यों आएंगी? क्योंकि आप एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस चैप्टर का, Prove root root five irrational, prove करो रूट टू को इरेशनल। वहाँ पे को प्राइम वाली प्रॉपर्टी काम आती है। को प्राइम में कंफ्यूजन होता है, को प्राइम क्या होते हैं, बच्चों को कंफ्यूजन ये होता है को प्राइम नंबर प्राइम होना जरूरी है, वो सब अभी बताने वाले हैं अपन, ठीक है। पहले इसको देखते हैं। तो RealNumber आप देख चुके हो, अब मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ, बताना रेशनल में आएगा कि इरेशनल में आएगा। मैंने लिया अंडर रूट वन, कहाँ डालूँ? तो आपको पता है कि अंडर रूट वन रूट के बाहर आ जाता है, वन का अंडर रूट वन होता है, तो किस कैटेगरी में आएगा ये? रेशनल कैटेगरी में आ जाएगा, ठीक है। रूट के बाहर निकल गया और अब वन को मैं वन अपॉन वन लगा सकता हूँ, ठीक है। तो जो भी रूट के बाहर निकल जाता है, पूरा पूरा बाहर निकल रहा है, दैट इज रेशनल, क्योंकि फिर वन लग जाएगा। रूट टू, क्या टू बाहर आ सकता है निकल के? नहीं आएगा, that is in the category of irrational number. फिर बात करते हैं रूट थ्री की, क्या थ्री बाहर आ सकता है? नहीं आएगा, that is also irrational. Root four, बिल्कुल रूट फोर बोलो या टू बोलो, जिसको हम टू अपॉन वन लिख सकते हैं, that is rational. Root five इस कैटेगरी में, रूट सिक्स बाहर नहीं आएगा पूरा पूरा, रूट सेवन नहीं आएगा बाहर, रूट एट कुछ बच्चों को लग रहा होगा सर रूट एट को टू रूट टू लिख सकते हैं, कैसे, वही बता देते हैं। एट का मतलब होता है four into two, four two बन के बाहर आ जाता है, eighth class square root chapter, ठीक है। लेकिन अभी भी रूट में है ना टर्म, रूट से बाहर पूरा पूरा निकलना चाहिए तब तो रेशनल है, और नहीं निकलता तो इरेशनल। बात समझ में आ गई। रूट नाइन थ्री बन के बाहर निकलेगा, that is three upon one rational number. Clear हो गया होगा कि रेशनल इरेशनल का एक डिफरेंस बनता है कि जो रूट के बाहर निकल जाता है दैट इज रेशनल, जो रूट के बाहर नहीं निकलेगा पूरा पूरा दैट इज इरेशनल। ये तो हो गया इसके बेसिस पे। और एग्जाम्पल इसका एक पाई बनता है, ठीक है। अच्छा, अब जब बात रेशनल इरेशनल की डिफ्रेंशिएशन करने की आई गई है, डिफ्रेंशिएट कर रहे हो आप इन दोनों चीज़ों को, तो एक बेसिस और है जिसके बेसिस पर डिफरेंस करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दैट इज डेसिमल एक्सपेंशन के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो डेसिमल एक्सपेंशन इनके अकॉर्डिंग देखते हैं किसका क्या होता है। तो उसके लिए सबसे पहले अपन कुछ एग्जाम्पल लेंगे, फिर बात करेंगे क्या क्या होता है, ठीक है। तो मैं RealNumber दोबारा हेडिंग डालो, RealNumber. सॉरी मैं भूल गया, थोड़ा टाइम नहीं दिया आपको लिखने का, लेकिन इतनी ज़्यादा बड़ी चीज़ नहीं थी, आपका किया हुआ था तो फटाफट साथ लिखते रहो अभी, ठीक है। जहाँ मुझे लगेगा नया है मैं हट जाऊँगा, लिख लेना। RealNumber के एग्जाम्पल ले रहा हूँ, देखो ध्यान रखना मैं सिर्फ RealNumber के एग्जाम्पल ले रहा हूँ, डेसिमल वैल्यू निकाल रहा हूँ जो कि आप नाइन्थ में कर चुके हो। तो फटाफट एग्जाम्पल लेंगे, लेकिन इन्हीं एग्जाम्पल में कंक्लूजन निकालेंगे, वो कंक्लूजन इंपॉर्टेंट होगा आपका फॉर एक्सरसाइज 1.4। अभी मत करना, अभी सिर्फ इसी को रिवाइज करते रहना, ठीक है। मैं कराऊंगा वो बाद में। आपने कुछ एग्जाम्पल लिया, वन अपॉन टू, क्या ये रेशनल है? बिल्कुल है। वन अपॉन थ्री रेशनल है, वन अपॉन फोर रेशनल है, वन अपॉन फाइव रेशनल है, वन अपॉन सिक्स रेशनल है। देखो न्यूमरेटर से फर्क नहीं पड़ रहा, ध्यान रखो डिनोमिनेटर पे, क्योंकि मैंने कहा था पोल पट्टी कौन खोलने वाला है इसकी पूरी, डिनोमिनेटर खोलेगा इसकी, ठीक है। ऐसे अगर अपन बात करें वन अपॉन एट ले लेते हैं, ठीक है, वन अपॉन टेन ले लिया, और उसके अलावा बात करें वन अपॉन इलेवन ले लिया, वन अपॉन ट्वेंटी ले लिया, वन अपॉन फिफ्टी ले लिया। ये मैंने कुछ RationalNumbers के एग्जाम्पल लिए हैं और फटाफट डेसिमल वैल्यू देखें तो वन अपॉन टू की वैल्यू होती है zero point five, one upon three की वैल्यू होती है zero point three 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 dot dot dot, यानी आप इसको लिख सकते हो जीरो पॉइंट थ्री बार लिखते हैं। वन अपॉन फोर की वैल्यू पे अगर हम फोकस करें zero point two five, one upon five की वैल्यू पे फोकस करें zero point two, one upon six की वैल्यू फोकस करें, देखो पॉइंट लगा टेन बना, सिक्स वन जा सिक्स, फोर सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, फोर सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, फोर सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, फोर, ये चलता रहेगा। आप इसको लिख सकते हो zero point one six bar, only six पर बार होने वाला है। वन अपॉन एट की बात करें तो zero point one two five, one upon ten की बात करें जीरो पॉइंट वन। देखो कुछ कंक्लूजन निकल के आने वाला है, कुछ लोग जानते होंगे जिन्होंने नाइन्थ पढ़ी है मेरे से, ठीक है। और वन अपॉन इलेवन की बात करें, देखो पॉइंट लगा, ठीक है, नहीं जाएगा एक जीरो आने पर, जीरो लगा, हंड्रेड बना, इलेवन नाइन जा नाइन्टी नाइन, फिर वन बचा, यही रिपीट करेगा, यानी कि जीरो नाइन जीरो नाइन बार बार रिपीट हो रहा है तो इसके ऊपर बार लग जाता है। देखो बार का एक सिंपल सा फंडा है, यहाँ पर थ्री बार बार रिपीट हो रहा है तो बार लगा दो, या सिक्स बार बार रिपीट हो रहा है तो सिक्स के ऊपर बार लगा दो, या zero nine zero nine zero nine बार बार रिपीट हो रहा है तो इसके ऊपर बार लगा दो। वन अपॉन ट्वेंटी की बात करें zero point zero five, one upon fifty की बात करें जीरो पॉइंट जीरो टू। यानी इतने एग्जाम्पल में आपको दो टाइप का डेसिमल एक्सपेंशन नजर आ गया है। वो कौन कौन सा है जरा ध्यान दो, इस पे फोकस करो। टर्मिनेट कर गया, रुक गया, टर्मिनेट कर गया, टर्मिनेट हो गया मतलब रुक गया है, आगे नहीं चल रहा है, ये नहीं रुक रहा, मान ही नहीं रहा है, चले जा रहा है, चले जा रहा है, चले जा रहा है, ये रुक गया, ये रुक गया, ये नहीं रुक रहा, चले जा रहा है, चले जा रहा है, चले जा रहा है, ये रुकने वाला है, ये रुकने वाला है, ये नहीं मान रहा है, रुक चले जा रहा है, चले जा रहा है, ये रुक गया, ये रुक गया। एक चीज़ तो रुक गई, स्टॉप हो गई। स्टॉप होने को टर्मिनेट होना बोलते हैं। कोई चीज़ टर्मिनेट हो जाना मतलब खत्म हो जाना, ठीक है। तो इसकी डेसिमल वैल्यू एक पोजीशन पे जाकर खत्म हो जाती है, रुक जाती है इसकी वैल्यू। ये टर्मिनेटिंग है। कैसा है ये? टर्मिनेटिंग, टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन। एक बार पूरा डिटेल में देते हैं इस चीज़ को, बाद में शॉर्ट में। ये टर्मिनेटिंग है, ये भी टर्मिनेटिंग है, ये भी टर्मिनेटिंग है, ठीक है। ऐसे अगर इसकी बात करें, ये भी टर्मिनेटिंग है, ये भी टर्मिनेटिंग है, ये भी आपका टर्मिनेटिंग है, और ये भी आपका टर्मिनेटिंग है। अब दूसरी टाइप के भी है, वो कौन से हैं? टर्मिनेट नहीं कर रहे, रुक नहीं रहे, मान ही नहीं रहे हैं, रुक नहीं रहे, मान ही नहीं रहे हैं। लेकिन आपने इस चीज़ पर ध्यान दिया होगा, भले ये मान नहीं रहे हो, रुक नहीं रहे हो, बट एक पैटर्न फॉलो कर रहे हैं, और पैटर्न क्या है? रिपीट कर रहा है बार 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 बार।
ऐसा नहीं है कि कुछ चीज़ रिपीट भी नहीं हो रही, रिपीट कर रहा है बार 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 बार, ठीक है। यानी एक दो तरीके की चीज़ हो गई, एक तो बच्चा होता है कोई गलती करना बंद कर देता है, ठीक है, एक और उसी गलती को बार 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 रिपीट करे जा रहा है, ठीक है ना। तो ये चीज़ आपकी होगी, टर्मिनेट नहीं हो रहा तो ये नॉन टर्मिनेटिंग है। ये सब एग्जाम्पल लिखना, ठीक है ना। ये क्या है, नॉन टर्मिनेटिंग, लेकिन रिपीटिंग है। अब किसी के मन में आ रहा होगा सर एक वर्ड और बोलते हैं, इसको मैं लिखवा दूंगा। मैंने कहा ना अपने जितने भी क्वेश्चन माइंड में आते हैं उनको थोड़ा सा प्यार से बैठा दो कि आने वाला है तेरा नाम भी। इसको बोल सकते हो नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग, या रिपीटिंग की जगह एक वर्ड और यूज करते हैं रिकरिंग, ठीक है। तो नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग भी बोलते हैं। और शॉर्ट में अगर मैं इसको यूज करूं तो देखो नॉन टर्मिनेटिंग को एन टर्म, ठीक है, नॉन टर्मिनेटिंग को एन टी आर, तो ये क्या हो गया आपका एन टी आर, अपना शॉर्ट फॉर्म है लिखने के लिए, N T R, non terminating repeating. Movie देखी साउथ इंडियन, ठीक है, तो साउथ इंडियन मूवी में आप लोगों ने देखा होगा जो अभी सिम्बा मूवी आई थी, ठीक है, रणवीर सिंह की, तो सिम्बा मूवी का जो ओरिजिनल था, ठीक है, वो साउथ इंडियन मूवी के अंदर जो एक्टर है that is junior N T R, उसका नाम है जूनियर एन टी आर, उसके पापा का नाम था एन टी आर जी, ठीक है। बड़े पॉलिटिशियन थे, बहुत बड़े हीरो थे, प्राइम मिनिस्टर भी बन सकते थे, तो वही अपने नाम उनका चुरा लिया यहाँ पे, तो एन टी आर, ठीक है। और एन टी आर कहाँ मिल रहा है आपको, नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीट कर रहा है। भले देखो एक चीज़ और है, रिपीटिंग डिजिट एक हो, दो डिजिट रिपीट करें, थ्री डिजिट, ये नाइन्थ क्लास का पढ़ी हुई चीज़ है आपको, ठीक है। फिर भी मैं आपको बिल्कुल डिटेल बता रहा हूँ कि एक डिजिट रिपीट कर सकती है, दो डिजिट रिपीट हो सकती है, थ्री डिजिट रिपीट हो सकती है, फोर हो सकती है, रिपीटिंग ब्लॉक में फाइव हो सकती है। और आपको याद करो नाइन्थ क्लास में क्वेश्चन बनता था कि बताइए वन अपॉन सेवनटीन की डेसिमल वैल्यू निकालने पर इसके रिपीटिंग ब्लॉक में मैक्सिमम कितना डिजिट हो सकता है, तो मैक्सिमम डिजिट हो सकता है डिनोमिनेटर माइनस वन, यानी मैक्सिमम सिक्सटीन हो सकती है रिपीटिंग ब्लॉक में, जरूरी नहीं सिक्सटीन ही होगी। जैसे वन अपॉन इलेवन के रिपीटिंग ब्लॉक में मैक्सिमम टेन डिजिट हो सकती है। ये ऐसा नहीं कि नाइन्थ का क्वेश्चन टेंथ में नहीं पूछा जाता, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन फॉर्म में पूछ सकते हैं, ठीक है ना, कुछ भी आ सकता है। रिपीटिंग ब्लॉक में मैक्सिमम टेन डिजिट हो सकते हैं, लेकिन आगे कितनी रही, ओनली टू डिजिट आ रही है, ठीक है ना। तो क्वेश्चन को रिकॉल करो सारी चीज़ों को, तो ये भी क्या है आपका N T R, non terminating repeating. इसका मतलब आपने सब टाइप का देख लिया, सारे रेशनल है, rational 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 rational, यानी RealNumber का डेसिमल एक्सपेंशन की अगर हम बात करें, इनका जो डेसिमल एक्सपेंशन निकल के आएगा वो दो टाइप का हो जाता है। क्या तो वो टर्मिनेट करेगा, और अगर टर्मिनेट नहीं हुआ, नॉन टर्मिनेटिंग हुआ, तो रिपीट जरूर करेगा, ठीक है। ये दो टाइप का डेसिमल एक्सपेंशन निकलता है। अब इसके बेसिस पर भी बनता है, क्योंकि यही क्वेश्चन आपका वन पॉइंट फोर का है कि देखकर बताओ देखकर बताओ, सिर्फ शकल देखकर बताओ, वन अपॉइंट टू की सिर्फ शकल देख के बताओ, डेसिमल में मत कैलकुलेट करो। वन अपॉइंट थ्री की सिर्फ शकल देख के बताओ, वन अपॉइंट फोर की सिर्फ शकल देख के बताना है, वन अपॉइंट इलेवन की सिर्फ शकल देख के बताना है, थर्टी फाइव अपॉइंट फिफ्टी सेवन की सिर्फ शकल देख के बताना है आपको कि टर्मिनेट करेगा या नहीं करेगा। तो वो कैसे पता करते हैं? तो कोई बात नहीं, मैंने कहा था सारी पोल कौन खोलता है आपका डिनोमिनेटर। तो जरा ध्यान से देखते हैं, ये आपने लिख लिया होगा, ठीक है, एक बार लिख लो, I am giving you one minute, एक बार उसको नोट डाउन करो। अभी यहाँ से पोल निकालते हैं क्योंकि अपन को पता तो लग गया कि कौन कैसा है, कौन कैसा है, किसका कैसा कैरेक्टर है, वो तो हमें पता है, और उसके बारे में पता कौन बता देगा, उसका डिनोमिनेटर। तो एक बार इसको नोट करो, आगे चलते हैं। देखो भाई, क्लास के बीच में अगर कुछ भी कन्फ्यूजन होता है, हालांकि मैं ट्राई करूँगा कि आपके माइंड में कन्फ्यूजन क्लासरूम से बाहर ना जाए, पहले ही वो क्लियर हो जाए, बट फिर भी अगर कोई चीज़ कवर नहीं हो पाती है और आपको लगता है कुछ एक्स्ट्रा है तो एक बार कमेंट सेक्शन में डाल देना उस चीज़ को। हो सकता है कि वो नेक्स्ट क्लास में आने वाली हो, मेरे मन में बाद में कराने का हो उसको, तो वो देख लूँगा, और हो सकता है मेरे माइंड से स्किप हो गया हो, ठीक है, और आपके मन में कुछ एक्स्ट्रा लग रहा है या कुछ कन्फ्यूजन है, कोई डाउट है, तो वो एक बार कमेंट सेक्शन में लिखना ताकि नेक्स्ट क्लास के अंदर मैं उसको कवर अप कर लूँ, ठीक है ना। उस पॉइंट को अपना नेम के साथ लिख देना, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ जी, तो नोट कर लिया होगा आपने ये। अब जरा ध्यान से देखो कि टर्मिनेटिंग वालों पे फोकस करते हैं, सिर्फ टर्मिनेटिंग वालों के ऐसी क्या खास बात है इनके अंदर, ऐसी कौन सी खास बात लेके बैठे होंगे यार इनका रुक जाता है, टर्मिनेट हो जाता है, कोई तो खास प्रॉपर्टी होगी। अब वो कौन सी खास प्रॉपर्टी, वही बात करते हैं। तो जरा एक बार देखते हैं टर्मिनेटिंग है कौन कौन सा। तो ये टर्मिनेटिंग है, ये टर्मिनेटिंग है, ये आपका टर्मिनेटिंग हो गया, ये टर्मिनेटिंग है आपका, ये टर्मिनेटिंग है आपका, ये टर्मिनेटिंग है आपका, ये टर्मिनेटिंग है। तो इनके नौकरों से, ठीक है, इनके घर में काम करने वालों से, इनके पीए से, इनसे बात करते हैं जो नीचे बैठे हुए हैं। इसको देखा, भाई क्या हो तुम, ऐसा क्या खास बात है तुम्हारे अंदर कि ये टर्मिनेट हो जाता है। बोले मेरा प्राइम फैक्टराइजेशन करो। क्या करो, प्राइम फैक्टराइजेशन, वर्ड लिख लेना यहाँ पर। क्या करते हैं अपन इनका प्राइम फैक्टराइजेशन, क्योंकि देखो एक चीज़ है, अगर आपको किसी को पूछना है तो यार ऐसा थोड़ी ना है यार, वो उनके साल इतने, उनके घर पे इतने सालों से काम कर रहे हैं, कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, तो डायरेक्टली आप पूछोगे भाई बता दे इसकी पोल क्या है, इसका क्या वीकनेस है, क्या चीज़ है, बता देगा आपको? नहीं बताएगा ना। क्या तो पैसे को लालच दो उसको, तो वो तो देखो नहीं करेंगे, गलत बात। तुम वो काम नहीं करें तो क्या करें, तोड़ेंगे उनको, ठीक है, जब तक बोलेगा नहीं तब तक तोड़ते रहेंगे उसको। जब उसको बोलना है, अपन को निकलवाना है उसको, उसको तोड़ना है, उसकी मार पिटाई करनी है, उसकी कुटाई करनी है, काटा पिटाई सब करनी है, तो तोड़ने को मैथ्स में क्या बोलते हो, फैक्टर करना। और फैक्टर कौन सी फॉर्म में करोगे, प्राइम फैक्टराइजेशन करने वाले हम, समझ गए। तो इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करो, बोले मैं तो टू ही हूँ, ठीक है। इससे पूछा, बोले अच्छा इसका प्राइम फैक्टराइजेशन, बोले टू इंटू टू, बोले इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करो, बोले फाइव ओनली, बोले इसका डिनोमिनेटर प्राइम फैक्टराइजेशन करो, बोले two into two into two, बोले इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करो, बोलो टू इंटू फाइव। कुछ कुछ लग अजीब लगने लगा, बोले यार ये तो कुछ ना तो कुछ, ये तो बड़ा अजीब तरीके का प्राइम फैक्टराइजेशन आ रहा है, सबके अंदर एक ही कॉमन प्रॉपर्टी निकल के आ रही है क्या? ये बड़े बड़े लोग जो वैसे हैं जो गलत काम कर रहे हैं सबके सब लालची हैं, हाँ एक जैसे निकल के आएगा ना, तो सब में एक चीज़ कॉमन नजर आ रही है, वो क्या कॉमन है प्रॉपर्टी वो भी देखते हैं। तो ट्वेंटी का मतलब four into five, four means two into two into five, fifty का मतलब फाइव इंटू टेन, तो two into five into five. अब पता लग गया, बोले सबकी एक ही कॉमन प्रॉपर्टी, एक ही कमजोरी है सबकी, क्या क्या तो डिनोमिनेटर में ओनली टू है, ओनली टू। अब वो टू कितनी बार भी हो सकता है, ठीक है, ये नाइन्थ क्लास में आपको बताया गया होगा। क्या तो ओनली टू है, वो टू एक बार भी हो सकता है, दो बार भी हो सकता है, थ्री बार भी हो सकता है, फोर बार भी हो सकता है, या ओनली फाइव है। एक एग्जाम्पल और पकड़ लो, वन अपॉइंट ट्वेंटी फाइव का, इसका भी आएगा, ठीक है। तो इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करोगे फाइव इंटू फाइव, तो क्या तो ओनली टू है कितनी बार भी, या ओनली फाइव है कितनी बार भी, ठीक है, या फिर टू और फाइव का कॉम्बिनेशन है, टू और फाइव का कॉम्बिनेशन, टू और फाइव का कॉम्बिनेशन, टू और फाइव कॉम्बिनेशन, कोई फर्क नहीं पड़ता कि टू कितनी बार है उस कॉम्बिनेशन में, फाइव कितनी बार है। देखो यहाँ टू एक बार है, फाइव एक बार है, लगा होगा दोनों बराबर आना चाहिए, लेकिन यहाँ गलत हो गया, टू टू टाइम आ रहा है, फाइव वन टाइम, यहाँ पे five two time, two one time. यानी कहने का मतलब ये है कि RationalNumbers जो होते हैं वो टू टाइप के हो जाते हैं, टर्मिनेट करने वाले और एक नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग। टर्मिनेट के अंदर एक खास प्रॉपर्टी निकल के आई कि इनके प्राइम फैक्टराइजेशन में क्या तो अकेला टू मिलेगा, वो कितनी बार भी मिले, या ओनली फाइव मिलेंगे, या टू और फाइव मिलेंगे, वो उनका कॉम्बिनेशन कितनी बार का भी हो। इसके अलावा कोई भी कुछ नहीं होना चाहिए, यानी कि बेईमानी भी कर रहे हैं तो वो ईमानदारी से कर रहे हैं, इसके अलावा किसी चीज़ का मिक्सचर नहीं है। अब उनको थोड़ा सा गड़बड़ करने के लिए हीरो ने क्या करा, कुछ अपने आदमी मिला दिए अंदर, ठीक है। अब वो अपने आदमी मिला दिए, वो कैसा है जरा ध्यान देखो। तो हमने टर्मिनेटिंग की तो वो निकाल ली पोल, क्या तो ओनली टू या ओनली फाइव, अभी लिखवा देंगे इस लाइन को, ठीक है। चलो चाहो तो एक नोट डाल के लिख लो, इफ लिखो नोट डाल के, if prime factorization of denominator, if prime factorization of denominator have only two और फाइव और both two and five, then it is having terminating decimal expansion, ठीक है। ये हो गया आपका टर्मिनेटिंग की लाइन। अब गए बोले ठीक है टर्मिनेटिंग के बारे में तो पता लग गया, अब जरा देखते हैं नॉन टर्मिनेटिंग में ऐसा क्या हो जाता है कि ये बेचारा टर्मिनेट ही नहीं हो पाता, ऐसा क्या बात है इसके अंदर। तो उनके पास जाके अपन ने देखना चालू किया तो क्या आया, नॉन टर्मिनेटिंग वालों में पोल तो ये खोलेगा डिनोमिनेटर थ्री, ठीक है, टू इंटू थ्री, ठीक है। और अपन एक एग्जांपल ले लेते हैं, ये इलेवन देख लो आप, एक एग्जांपल और लेता हूँ वन अपॉन फिफ्टीन, इसका भी नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग होगा, तो ये है थ्री एंड फाइव, ठीक है। यानी कहने का मतलब आप देख लो वन अपॉन थर्टी फाइव ले लेना, इसका भी नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग आएगा, करके देखो तो इसका आएगा फाइव इंटू सेवन। कहने का मतलब क्या है कि कुछ इम्प्योरिटी डाल दी हमने, वो क्या इम्प्योरिटी है कि टू और फाइव के अलावा कुछ भी आ जाए, चाहे टू और फाइव के साथ में हो, जैसे यहाँ फाइव के साथ में है, यहाँ फाइव के साथ में है, ठीक है। ऐसे अगर अपन बात करें यहाँ टू के साथ में है, कुछ भी नंबर टू और फाइव के अलावा इनके साथ में आ गया या अकेला आ गया, जैसे यहाँ अकेला आ रहा है, ठीक है, तो क्या बना देगा इसको, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग बना देगा। बात सिंपल समझ में आ गई? तो एक बार नोट डाल के लिख लो इस चीज़ को, एक नोट डालो, if prime factorization of denominator, वो जो नोट था उसी में सेकंड पॉइंट लिख लो क्या, तो if prime factorization of denominator having, if prime factorization of denominator having a number, having a number other than two and five, two और फाइव के अलावा कोई number, if prime factorization of a number having, if prime factorization of denominator having a number other than two and five, अब टू और फाइव के अलावा कोई नंबर वो कैसे कैसे आएगा, विद और विदाउट टू एंड फाइव, टू और फाइव के साथ विद और without two and five, then it is having non terminating repeating या non terminating recurring decimal expansion. I think आपको पूरा पिक्चर क्लियर हो गया होगा। नाइन्थ क्लास का ही पार्ट था, लेकिन मैंने आपको इस तरह से कराया है जैसे पहली बार कर रहे हो, ठीक है, तो कोई टेंशन नहीं लेना इसके अंदर। अब बात करते हैं कि दो टाइप का डेसिमल एक्सपेंशन तो मन में आ गया, तो ज़रा देखो इस चीज़ को क्या है। तो कितने टाइप का बना, एक बना आपका डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेटिंग, लिखना इस चीज़ को टर्मिनेटिंग। दूसरा बना नॉन टर्मिनेटिंग। नॉन टर्मिनेटिंग में भी दो पार्ट है, क्या, एक तो रिपीट करने वाला यानी रिकरिंग। मन में तो आ रहा होगा सबके कि सर ऐसा हो जाए कि ना तो टर्मिनेट करे ना ही रिपीट करे, तो नॉन रिकरिंग। तो जो टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग ये तो होते हैं आपके रेशनल, ठीक है, वो तो आपको समझा दिया। और जो एक कैटेगरी बची है, कौन सी बची है, नॉ तो टर्मिनेटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग और non repeating, N T N R, non terminating non recurring, ये आपके होते हैं इरेशनल। यानी एक सिंपल एग्जाम से बात करूं तो क्लास में तीन टाइप के बच्चे होते हैं, ठीक है। एक तो बच्चे वो होते हैं जो चुपचाप बैठ के पढ़ाई करते हैं, होते हैं ना कैटेगरी कि टीचर ने क्लास में एंट्री ली, बिल्कुल मन से उनको पढ़ना है, टर्मिनेट मतलब उनके मुंह से आवाज़ आना बंद हो जाती है, पढ़ना चालू, ठीक है, वो तो टर्मिनेटिंग हो गया। दूसरा ऐसे होते जो टर्मिनेट नहीं होते, मतलब पढ़ना चालू नहीं करते, लेकिन वो उस कैटेगरी में जरूर होते हैं कि अगर टीचर ने एक बार बोल दिया बेटा चुप पढ़ लो चुपचाप, तो बदमाशी करना बंद कर देते हैं, ठीक है। नॉन टर्मिनेट, देखो समझना, टर्मिनेटिंग का मतलब होता है चुपचाप अच्छे बच्चे हैं, नॉन टर्मिनेटिंग मतलब बदमाशी करने वाले हैं। तो अच्छे बच्चों की कैटेगरी तो कोई दिक्कत नहीं, टर्मिनेट है, टीचर आया क्लास में पढ़ना चालू कर दिया, सब बंद हो गया उनका, तो टर्मिनेट, ठीक है। अब नॉन टर्मिनेटिंग की कैटेगरी में दो निकल जाती है, यानी बदमाश बच्चों में दो कैटेगरी होती हैं, कौन कौन सी, एक तो वो जो टीचर के बोलने के बाद एटलीस्ट क्या तो पढ़ लेते हैं, और पढ़ते नहीं है तो कम से कम चुपचाप चुपचाप कुछ करते रहते हैं, लेकिन शांति जरूर रखते हैं क्लास में। और एक वो ना तो टर्मिनेट होना है, मतलब ना तो पढ़ना है और ना ही चुप रहना है, कितना भी कर लो उनको, तो टर्मिनेट पढ़ना, नॉन टर्मिनेट नहीं पढ़ना, नहीं पढ़ रहा कम से कम कुछ तो मान रहा है बात, और एक ना पढ़ रहा है ना बात मान रहा है, ठीक है। तो टर्मिनेटिंग नहीं हो रहा, टर्मिनेट नहीं पढ़ रहा, कोई बात नहीं, चुप तो बैठा हुआ है। और एक नॉन टर्मिनेटिंग ना पढ़ रहा है ना चुपचाप बैठ रहा है, तो नॉन टर्मिनेट नॉन टर्मिनेटिंग वो बदमाश बच्चे कैटेगरी बन जाती है इरेशनल नंबर की, ठीक है। अब इरेशनल नंबर के एग्जाम्पल कैसे बनते हैं वो जरा देखते हैं एक बार। तो आपको ऐसे एग्जाम्पल लिखने हैं जो ना तो टर्मिनेट करेंगे और ना ही रिपीट होने वाले हैं। तो कुछ एग्जाम्पल कैटेगरी देखते हैं। तो एग्जाम्पल्स ऑफ इरेशनल नंबर, कौन से एग्जाम्पल बनते हैं इनके, देखते हो जरा एक बार इस चीज़ों को। जैसे कि एग्जाम्पल लिखा आपने one point two zero two double zero two triple zero dot dot dot. देखो ना तो टर्मिनेट हो रहा है डॉट डॉट डॉट, लेकिन कोई पार्ट रिपीट भी नहीं हो रहा, आप कह नहीं सकते रिपीट हो रहा। आपने देखा टू जीरो, बोले सर एक बार रिपीट हो गया, लेकिन क्या बाद में है? नहीं है। क्या बाद में है? नहीं है, ठीक है। Three point five seven one seven double one seven triple one, बताओ कोई पार्ट रिपीट हो रहा है तो आपको लगेगा कि सर यहाँ हुआ ना सेवन वन सेवन वन, लेकिन क्या आगे हो रहा है? नहीं हो रहा, आगे हो रहा है, नहीं हो रहा, ठीक है। तो ये आपके एग्जाम्पल बनते हैं इरेशनल नंबर के non terminating non repeating. Clear है? तो अभी तक हमने जो इन्फॉर्मेशन पढ़ी उसके अकॉर्डिंग आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। सिर्फ डिनोमिनेटर देख लो, एक एग्जाम्पल देखता हूँ और उसके अकॉर्डिंग आपको बताना है। RealNumber के एग्जाम्पल है, आपको बताना है कि इनका टर्मिनेटिंग आएगा कि नॉन टर्मिनेटिंग आएगा, और फिर इरेशनल नंबर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग करेंगे। तो क्वेश्चन लिख लीजिए, check without division whether following have terminating और non terminating repeating decimal expansion. ये आपको बताना है विदाउट डिवीजन, डिवीजन डिवाइड करके नहीं देखना है। फर्स्ट पार्ट 15 अपॉन, चलो 15 नहीं, हाँ, 3 अपॉन 7, ठीक है, 15 अपॉन 6, ठीक है। एक एग्जाम्पल हो, इन दोनों करो जल्दी से, और एग्जाम्पल बनाता हूँ मैं। 17 अपॉन 225, 21 अपॉन 75। और अभी आपको एक नई चीज़ पता लगेगी इन क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। चलो इतना ही कर लेते हैं, इतना सफिशिएंट है टॉपिक समझने के लिए। जल्दी से बताओ, सिर्फ डिवाइड नहीं करना है, देख के बताना है, या ज़्यादा से ज़्यादा आप डिनोमिनेटर का प्राइम फैक्टराइजेशन कर सकते हो। और आप देख के बताओ कि किसका कैसा आने वाला है। रेशनल है तो ऑब्वियसली दो ही टाइप का क्या तो टर्मिनेट कर जाएगा, नॉन टर्मिनेट रिपीटिंग होगा, लेकिन वो कौन सा है। तो you have 1 minute to solve this.